नमस्कार, कर्नल अजय सी ajayastromoneyguru global first astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूँ। आज 25 जनवरी सन 2024 गुरुवार। दोस्तों, कहा जाता है कि मौसम, तापमान ये कृषि उपजों के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है, लेकिन मैं आपसे ये भी कहना चाहता हूँ कि मौसम और तापमान लगभग व्यापार के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आपको याद होगा लगभग 15 दिन पहले जब तेज कड़ाके की ठंड लगातार पड़ रही थी, शीतलहर थी, उस वक्त हमने आपको फरवरी महीने में कुछ तापमान बढ़त की एक अनुमान दिया था जो कि अक्षत सत्य साबित भी हुआ। आप हमारे कोयले के अपडेट्स देखते हैं तो उसमें भी हमने आपको इसका एक खुलासा किया था। जानिए आगे की रिपोर्ट। कैलेंडर ईयर के, के फरवरी मार्च यानी पहले दो महीने, ये पहले क्वार्टर के पहले दो, दो फरवरी और मार्च बहुत महत्वपूर्ण अक्सर माने जाते हैं, क्योंकि रबी की फसल का ये कटाई का समय होता है और जो बुआई जहाँ पे थोड़ी डिले थी वहाँ पर एक महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। यदि तापमान बढ़ जाता है तो इस पे विशेष असर पड़ता है, विशेषकर गेहूं की पैदावार पर। देश में सर्दी की फसलों की बुआई शानदार हुई है। फसल को अगले दो महीने में गर्मी का अनुमान हमें अधिक लग रहा है और इसकी पुष्टि अब मौसम विभाग भी कर रहा है। इससे सर्दी की फसलों की पैदावार प्रभावित हो सकती है। कटाई से पहले ऊँचे तापमान से जो फसलों का पूर्व अनुमान लगाया गया है, विशेषकर गेहूँ को, उस पर फर्क आ सकता है। 11 करोड़ से अधिक गेहूँ की जो पैदावार का अनुमान लगाया है, पिछले साल भी आपको याद होगा सरकार ने 11 करोड़ से अधिक का अनुमान दिया था और हमने आपको लगभग 10.5 करोड़ की बात कही थी और बाद में वही सही साबित हुई और रिकॉर्ड तोड़ उत्पादन जो सरकारी आंकड़े थे उसके बाद बावजूद गेहूँ की उत्पादन में गेहूँ की कीमतों में बहुत ज़बरदस्त तेजी देखी गई। स्टॉक लिमिट लगाना, निर्यात पे प्रतिबंध लगाना, ओपन मार्केट सेल स्कीम के जरिए गेहूँ का बेचा जाना, ये सब सरकार ने अपना पूरा प्रयास किया था। लेकिन सरकार का बफर स्टॉक लगातार कम हुआ, भाव लगातार बढ़े। दोस्तों, प्रारंभिक आंकड़ों से यह भी पता चल रहा है कि नॉर्दर्न इंडिया के गेहूँ उत्पादक राज्य जैसे पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में अगले महीने सामान्य से अधिक तापमान रहने की संभावना बन रही है। ये भी ध्यान देने वाली बात है कि भारत मौसम, भारतीय मौसम विज्ञान विभाग जिसे आईएमडी कहते हैं, एक सप्ताह बाद फरवरी के लिए पूर्वानुमान जारी करेगा, जिसमें सामान्य स्तर की अपेक्षित वृद्धि का विवरण भी होने की भी संभावना है।
फिलहाल सबसे ज़्यादा अधिक तापमान पंजाब में 12.2 डिग्री सेल्सियस, हरियाणा में 18 डिग्री सेल्सियस और उत्तर प्रदेश में 22.6 डिग्री सेल्सियस अधिक है, जब जबकि पंजाब में औसत अधिकतम तापमान सामान्य से सात डिग्री, सात से सात दशमलव सात डिग्री कम रहा है। यदि हम एग्रीकल्चर साइंटिस्ट की बात माने तो कि मौसम विभाग के तापमान और बारिश के पूर्वानुमान की सटीकता पर का स्तर पाँच दिनों तक है। इस स्तर पर कुछ भी निष्कर्ष नहीं निकाला जा सकता। हाई टेम्परेचर का कोई प्रभाव इस बात पर निर्भर करेगा कि फसल किस अवस्था में है और कितनी बढ़ती है। करनाल में स्थित भारतीय गेहूं और जौ अनुसंधान संस्थान के निर्देशक ज्ञान ज्ञानेंद्र सिंह का कहना है कि अगर रात का तापमान ठंडा रहता है तो मार्च में तीन डिग्री सेल्सियस तक और पाँच दिनों के उच्चतम तापमान कोई कोई असर नहीं पड़ेगा। यदि हम साल 2022 में फरवरी मार्च में बढ़ते तापमान से हरियाणा, पंजाब और मध्य प्रदेश में गेहूं की फसल सूख गई थी और पैदावार कम हो गई थी। गेहूं के अलावा दलहन और मसालों की फसलों में भी जलवायु प्रभावित होती है। विशेष रूप से फरवरी के महीने में तापमान धनिया और जीरा सहित कई सर्दी की फसलों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस अवधि के दौरान बीज बनना शुरू होते हैं। ज्ञानेंद्र सिंह की माने तो 25 नवंबर तक सामान्य बुआई के दौरान लगाई गई गेहूं की फसल मौसम साफ रहने पर एक सप्ताह के भीतर देखी जा सकती है, अन्यथा तीन से पाँच दिनों की देरी हो सकती है। वर्तमान में उत्तर पश्चिमी भारत के कई हिस्सों में दिन के दौरान कोहरा और कम धूप देखी जा रही है। इस प्रकार जल्दी बोई गई फसलों को अत्यधिक गर्मी से प्रभावित नहीं होगी, क्योंकि इस नई फसल की पैदावार अब शुरू हो जाएगी। अगले पंद्रह दिन में सभी उन्नत फसलों की आवक शुरू होने की संभावना है। फिलहाल सभी केंद्रों पर कुछ ना कुछ छुटपुट आवक भी देखी जा रही है। ये ये कहना है कृषि वैज्ञानिकों का। अब हमारा आकलन ये कहता है कि कि धीरे धीरे तापमान में वृद्धि होगी और फरवरी के अंदर और मार्च के अंदर तापमान में वृद्धि होने की संभावना है और इसका असर फसलों पर पड़ने की पूरी पूरी संभावना बन सकती है। दोस्तों, हमारा चैनल आपको हमेशा अग्रिम अनुमान और संकेत देता आया है। तेजी आने के बाद तेजी, मंदी आने के बाद मंदी या साउथ वेस्ट वो हम लोग नहीं करते हैं। दक्षिण पश्चिम मानसून को भी आपको याद होगा, हमने लगातार अपडेट दिए थे कि सितंबर महीने के अंदर दक्षिण पश्चिम मानसून का रील बैक यानी समाप्ति नहीं होगी, ये अक्टूबर में बारिश जारी रह सकती है, मानसून जारी रह सकता है, वैसे ही हुआ। साथ साथ हम लगातार पिछले कई वर्षों से आपको मानसून और तापमान के ऊपर अपना विश्लेषण देते हैं, जो कि कृषि से जुड़े हुए हैं, उत्पादन को ध्यान से देखते हैं, ट्रैक करते हैं, वो उनका पूरा फायदा भी उठाते हैं। तो दोस्तों, अनाज, मसाले, दालें और तिलहन खाद्य तेलों की विशेष रिसर्च रिपोर्ट के लिए आप संपर्क कर सकते हैं। नंबर स्क्रीन पे दिया गया है।